एक अच्छा सहर कैसा होना चाहिए? एक अच्छा सहर वो है जो अपने कच्रे का प्रबंधन ठीक से करे ना कि उस कच्रे का पहाड बना दे ये वीडियो दिल्ली में इस्थित भलस्वा लैंड फिल की है ये कच्रे का पहार देश की राजधानी दिल्ली में इस्थित है इसे सभी दिल्ली वालोंने मिलकर बनाया है इसमें राज और समाज दोनों का हाथ है हमारे छोटे सहर और कस्बे भी अब इसी राह पर चल पड़े हैं एक अच्छे सहर की परिभासा में कच्रा प्रबंधन और सीवेज प्रबंधन जैसे सीजे बहुत पीछे रह गई है कूडे के इस पहार की उचाई साथ मीटर है और इसका छेतरफल पचास एकर से भी जादा है कच्रे के इस पहार में कई बार केमिकल रियक्षन की वज़ा से आग लगने की घटनाय भी होती रहती है ये कच्रे का पहार बनते बनते 20 सालों में बना है अब सवाल ये है कि अगर कच्रे का ये पहार न बने तो फिर कच्रे का प्रबंधन कैसे किया जाए इसका जबाब है सेग्रीगेशन यानि कच्रे का अलग अलग तरह के कच्रों में बटवारा जिसमें की आरगेनिक कच्रा, इनारगेनिक कच्रा और खतनाक कच्रा, बेंजरस वेस्ट ये देखिए अब हम आगे हैं इस कच्रे के पहार के उपर यहाँ पर ये छोटे छोटे बच्चे कच्रे बिनने का काम करते हैं इसके अंदर से जो है वो चीजों का सेग्रीगेट करके और उसे बाजार में बेशते हैं यही पर बैठके ये कच्रा बिनने वाले लोग खाना भी खाते हैं यहां पर बहुत ही ज़्यादा भयावद दुर्गंध है यह दुर्गंध इतनी ज़्यादा है कि एक सामानने आदमी यहां पर सास भी नहीं ले सकता लेकिन कच्रा बिनने वाले लोग यही पर रहते हैं यह उनके जीवन का अभिन हिस्सा बन गया है तो जो सेग्रिगेशन का काम सबसे पहले हो जाना चाहिए था अब वो सबसे अंत में हो रहा है सेग्रिगेशन का काम यदि सबसे पहले कर लिया जाए तो कच्रे का पहाड़ बनने से रोका जा सकता है Municipal Solid Waste Management का जो नया नियम है जो 2016 में आया है वो बताता है कि जहां से कच्रे की सुरुवात हो रही है वहीं पर इसका प्रवंधन ठीक से कर लिया जाना चाहिए कच्रे को इन और्गेनिक और डेंजरस वेस्ट में बाट दिया जाना चाहिए और उस हिसाफ से फिर उसके जो प्रोसेसिंग है या रिसाइकलिंग है उसकी कहरेवाई की जानी चाहिए अब दिल्ली की जो एजेंसिया है वो इस कुड़े के पहाड की उचाई को कम करने में लगी है यहाँ पर आप मसीने देख सकते हैं जो की इसको सेग्रिगेट करके और इस खचरे के पहाड को खतम करने में लगी है लेकिन ये काम पहाड के जैसा है ये कितने दिनों में पूरा होगा ये बताना मुस्किल है तो ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं